राजस्थान उपचुनाव में खींवसर सबसे हॉट सीट मानी जा रही है, क्योंकि इस बार एक तरफ जहां hanuman beniwal की साख का सवाल है, तो भाजपा ने लगातार दूसरी बार रेवंत राम डांगा को खींवसर सीट से टिकट दिया है, जिन्होंने 2023 विधानसभा चुनाव के दौरान hanuman beniwal की पार्टी रालोपा का दामन छोड़कर भाजपा का हाथ थामा था। वहीं तीसरी ओर congress ने हाल ही में भाजपा छोड़कर congress में शामिल हुई सवाई सिंह चौधरी की पत्नी को टिकट दिया है, जिस कारण खींवसर में त्रिकोणीय मुकाबला देखने को मिल रहा है। देखिए रिपोर्ट।
उपचुनाव में किसका पलड़ा भारी? खींवसर सीट पर कौन मारेगा बाजी? खींवसर विधानसभा उपचुनाव में इस बार त्रिकोणीय मुकाबला देखने को मिल रहा है। खींवसर सीट से जहां इस बार राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी ने hanuman beniwal की पत्नी कनिका बेनीवाल को चुनावी मैदान में उतारा है, तो भाजपा ने लगातार दूसरी बार रेवतराम डांगा पर दांव खेला है। congress ने भी भाजपा का दामन छोड़कर congress में शामिल हुई सवाई सिंह चौधरी की पत्नी डॉक्टर रतन चौधरी को टिकट दिया है। खींवसर सीट पर जीत के लिए सभी पार्टियां पूरा दम लगा रही हैं। जहां भाजपा प्रत्याशी रेवतराम डांगा के नामांकन सभा में पूरी भाजपा सरकार खींवसर में नजर आई, तो congress प्रत्याशी डॉक्टर रतन चौधरी के समर्थन में congress के सभी आला नेता जनसभा करेंगे। वहीं तीसरी ओर रालोप प्रत्याशी कनिका बेनीवाल के समर्थन में लगातार रालोप सुप्रीमो hanuman beniwal समेत रालोप के कई दिग्गज नेता गांव-गांव जाकर जनसंपर्क कर रहे हैं। खींवसर विधानसभा में इस बार कुल मतदाता 2,86,041 हैं, जिनमें महिला मतदाता 1,36,787 हैं। खींवसर सीट पर पहली बार दो महिला प्रत्याशी चुनावी मैदान में हैं। RLP से कनिका बेनीवाल तो congress से डॉक्टर रतन चौधरी। ऐसे में महिला वोटर्स की बात करें तो जनसंपर्क के दौरान महिलाओं का अधिक रुझान राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी के प्रत्याशी कनिका बेनीवाल की ओर दिखाई दे रहा है। खींवसर सीट पर रालोप लगातार अपना वर्चस्व कायम किए हुए है, लेकिन इस बार कड़ी टक्कर है, क्योंकि इस बार यहां से hanuman beniwal नहीं बल्कि उनकी पत्नी कनिका बेनीवाल मैदान में है। लगातार राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी सुप्रीमो hanuman beniwal खुद दिन रात खींवसर क्षेत्र में जनसभाएं कर रहे हैं और हर हाल में इस खींवसर सीट को बचाकर अपने खाते में ही रखना चाहते हैं, क्योंकि राजस्थान में राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी की केवल एक ही खींवसर सीट ही बची हुई थी, तो इस वजह से भी इस सीट को बचाना hanuman beniwal के लिए खासी चुनौती भरा काम है। नागौर से जी मीडिया के लिए दामोदर इनाणिया की रिपोर्ट।